दोस्तों नमस्कार। दोस्तों हम वापस से शुरू करेंगे हमारे इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर से। आज हमारा जो प्रीमियम मेंबर्स के लिए लेवल्स निकल के आए थे वह था दोस्तों बैंक निफ्टी के सैंतीस हज़ार पाँच सौ के सी के ऊपर, और इसमें हमें बहुत अच्छे तरीके के मूवमेंट्स देखने को मिले हैं और काफ़ी लोगों ने बहुत अच्छा प्रॉफिट भी इस लेवल के ऊपर जनरेट किया हुआ है। देखिए दोस्तों आज का ये कुछ स्क्रीनशॉट्स डले हुए हैं और इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से आज के इस लेवल में प्रॉफिट बुक किए हुए हैं। तो दोस्तों आप भी बिल्कुल फ्री में अगर कुछ इंपॉर्टेंट लेवल चाहते हैं बैंक निफ्टी ऑप्शंस कॉल के ऊपर या स्टॉक्स के ऊपर, तो इस टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल ज्वाइन कीजिए। दोस्तों हमने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो अभी तक आपने नहीं जुड़ा है तो बिल्कुल जुड़ जाइए। चलेंगे दोस्तों हम आगे बात करते हैं। मैं आप सभी से माफ़ी चाहूँगा, आज के लिए हमारा कोई भी एनालाइज वीडियो नहीं था, मैं कुछ पर्सनल कामों की वजह से नहीं बना पाया था, लेकिन फिर से मैं कोशिश करूंगा, कंटिन्यू करेंगे हम। तो दोस्तों हम देखते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में क्या कर सकते हैं। देखिए आज का जो कैंडल रेट देखने को मिल रहा है Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड के ऊपर, इसका एक सिंपल सा रीजन है कि मार्केट अभी नेगेटिव में है। ओवरऑल जो मार्केट है दोस्तों वह कंटिन्यू नेगेटिव है, इसीलिए मारुति में भी यह इम्पैक्ट पड़ रहा है। देखिए दोस्तों मैं चार्ट्स ओपन कर रहा हूँ बैंक निफ्टी का, और उसके बाद हम देखेंगे निफ्टी का। ये देखिए दोस्तों दोनों बैंक निफ्टी और निफ्टी में काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिला है। सेम चीज़ें दोस्तों निफ्टी में भी है। तो इसी के कारण अभी जो हमें करंट में Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड के ऊपर रेड कैंडल जो देखने को मिल रहा है दोस्तों वह है इसी की वजह से है। बाकी इसमें अभी कोई डाउन ट्रेंड का मोमेंटम नहीं दिख रहा है, इसको जाना है ऊपर ही, थोड़ा सा मार्केट साथ देगा तो यह भी बहुत अच्छे तरीके के मूवमेंट्स करेगा अपसाइड में, लेकिन अभी मार्केट नेगेटिव रहने की वजह से यह भी रेड हमें आज के कैंडल देखने को मिल रहा है, तो इस बात से हमें नहीं घबराना है। नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में दोस्तों हम वापस से बाई करके जा सकते हैं। इसको छः हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये के ऊपर निकलता है तो, या इसके ऊपर निकलता है तो भी छः हज़ार नौ सौ पैंसठ रुपये से लेके छः हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये इस आसपास दोस्तों यह इंट्राडे में हमें मिले तो बिल्कुल बाई करके जा सकते हैं। बाकी टारगेट आप जो मेंशन है वही रहेगा, सात हज़ार पंद्रह का पहला रहेगा या सात हज़ार बीस आप कह सकते हो जो सत्तर में इंटर करेगा उसके लिए, और यहाँ सात हज़ार पैंसठ से सात हज़ार सत्तर का दूसरा टारगेट रहेगा। इस दौरान हम अपना स्टॉप लॉस छः हज़ार नौ सौ पंद्रह से छः हज़ार नौ सौ बीस के बीच में रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे मैं बाई इसलिए बोल रहा हूँ, इस बात को आप ध्यान से समझिएगा। देखिए यह कंटिन्यू एक लाइन को सपोर्ट के रूप में सपोर्ट लेते हुए ही ऊपर की ओर चढ़ रहा है दोस्तों। देखिए, और आज का कैंडल एग्जैक्ट इसी लाइन को टच किया है, नीचे से स्पाइक मिला हमें और वापस से क्लोजिंग जो देखने को मिल रहा है वह अपने ओपनिंग प्राइस के आसपास ही है, थोड़ा सा ही दूर है लेकिन आसपास में ही है। इसका अर्थ यह है कि इसमें बायर वापस से कंटिन्यू एक्टिव ही है। जब से मैं बोल रहा हूं तब से इस आसपास को निकाला तब से कंटिन्यू बायर तो एक्टिव ही है, गिरने नहीं दे रहे हैं, लेकिन जाएगा तो धीरे धीरे ही दोस्तों, एक ही बार चांस नहीं लग रहा है, क्योंकि अगर मार्केट साथ देता, अभी मार्केट भी अप साइड रहता तब हम कह सकते थे कि इसका जो मूवमेंट आएगा वह फास्ट होगा अप साइड और बहुत जल्दी हमें हमारे ऊपर के लेवल्स दिखने को मिलते हैं इसमें, लेकिन ऐसा कुछ अभी देखने को मिल नहीं रहा है। आप देख पा रहे होंगे निफ्टी एंड बैंक निफ्टी दोनों चार्ट के ऊपर आप देखेंगे या प्राइस को देखेंगे तो आज वन पॉइंट सेवन परसेंट का गिरावट निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों के ऊपर देखने को मिला है दोस्तों। तो इसी का इम्पेक्ट पड़ा है इसके ऊपर भी। अगर कल वे पॉजिटिव होते हैं, मार्केट अपना पॉजिटिव होता है, निफ्टी और बैंक निफ्टी पॉजिटिव होते हैं, तो यह भी बहुत अच्छा सा मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा और हमारे जो टारगेट हैं दोस्तों इंट्राडे के लिए, यह कैप्चर होते हुए आराम से देखने को मिल सकता है हमें। बहुत ही सिंपल है दोस्तों, मेरा जो व्यू है वह हम प्रॉपर बाई करेंगे और रीजन भी मैंने यहाँ पे क्लियर करने का प्रयास किया है। अब हम देखते हैं दोस्तों SWING TRADING के लिए जो लेके रखे हैं सी वे क्या कर सकते हैं और फ्रेश पी या सी इंटर करना चाहिए या नहीं, इस बात को भी मैं हिंट करने का प्रयास करूंगा। अभी देखिए मेरा जो व्यू है वह पीई या पुट लेने साइड, पीई बाई साइड कोई सा भी व्यू नहीं है MARUTI SUZUKI इंडिया लिमिटेड में, क्योंकि भले ही मार्केट नेगेटिव है लेकिन यह प्रॉपर ऊपर जाना चाहिए इसको, जिस तरीके का फॉर्मेशन है। कंटिन्यू डाउन ट्रेंड था, अब यह अप ट्रेंड में है, थोड़ा सा और ऊपर इसको जाना ही चाहिए, या अगर गिरना है तो हम पी लेके जाएंगे नीचे से। ये देखिए एक लाइन हमने बना लिया है सपोर्ट लाइन, इस लाइन के नीचे क्लोजिंग मिल जाए तब हम बिल्कुल पी लेके जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने बोला था साहब कि इस लाइन के नीचे क्लोजिंग मिलना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। यहाँ पे क्लोजिंग इस लाइन के ऊपर ही मिला है, ट्रेंड लाइन के ऊपर, तो इसीलिए हमारा कभी भी व्यू अभी पी साइड नहीं बना है। जब तक क्लोजिंग न मिले तब तक, अगर क्लोजिंग मिल जाता है नीचे इस ट्रेंड लाइन के तो हम वापस से पी लेके जा सकते हैं और सी को एग्जिट करेंगे। लेकिन अभी हमारा जो व्यू है वह ओनली ऊपर का है इसमें और सी साइड ही है।
बाकी आप अपना व्यू अपने अनुसार बना सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और हमारा ये जो भी कंटेंट है वह ओनली एजुकेशनल पर्पज़ के लिए होता है, ना कि किसी भी प्रकार का बाई या सेल करने का कोई सलाह है। और आप जब भी कोई बाई या सेल करते हैं तो वह अपना विवेक ज़रूर यूज कीजिए, अपना विवेक का इस्तेमाल कीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस ज़रूर ले लीजिए। उसके साथ ही आप अपने रिस्क रिवार्ड को मेंशन रखिए, मनी मैनेजमेंट को ध्यान में रखिए, तभी आप मार्केट से पैसा बना सकते हैं। बाकी सब मोह माया है, मार्केट में कुछ भी नहीं बचता है। जिस तरीके से आप सोचेंगे हर टाइम उल्टा ही होता है मार्केट में। जब आप सोचेंगे मैं बाई करूंगा, मार्केट गिरेगा, और जब आप सोचेंगे मैं सेल करूंगा, मार्केट ऊपर चल जाएगा और आप फंस जाएंगे। तो मार्केट ऐसा ही है, सबके साथ ऐसा होता है, पर्सनली आप ही के साथ ऐसा कुछ नहीं है। तो इस बात को समझिए, कोई मार्केट को सही तरीके से प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है। बस अपना व्यू बना सकते हैं, अगर सही हुए तो हम प्रॉफिट लेंगे दो रुपये का, और अगर हम गलत होते हैं तो एक छोटा सा अमाउंट दे के एग्जिट कर जाएंगे। मार्केट में यही रूल है और इसी से पैसा बनता है और लोग बना रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और कोई भी सुझाव होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आपके प्रश्नों का जवाब दे पाऊँ। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।